नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rkclassess में, bpsc biharcurrentaffairs में। अब तक हम लोग 300 प्रश्न को कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग 301 से लेकर के 325 तक आज के वीडियो में कंप्लीट करेंगे। उम्मीद है इससे पहले का जो भी क्वेश्चन है वो आपको अब तक अच्छे से याद हो गया होगा। इसको आप 144 पर करें और कभी भी जब आप रेस्ट में हो तो इसको आप एक बार ज़रूर सुन लें। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा लें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। तो अपना पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किन शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा। तो ध्यान रखना है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से 22 में जो है निशी कुमारी और सौरभ सुमन, इन दोनों को जो है राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार सम्मानित किया जाएगा। अगला सवाल देखिए क्या कहता है कि हाल ही में बिहार विधान परिषद के नए सभापति कौन निर्वाचित हुए हैं। तो ध्यान रखिए, हाल ही में बिहार विधान परिषद के नए सभापति अवध बिहारी चौधरी बने हैं, अवध बिहारी चौधरी। अब इस तरह का जो भी अपॉइंटमेंट होता है, जो नियुक्ति होती है, हाई कोर्ट का हो जाए या विधान परिषद का हो जाए या किसी भी चीज़ का, वो आप एग्जाम से पहले एक बार ज़रूर लेटेस्ट चेक कर लें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या कहता है हमें कि हाल ही में पटना में आयोजित बिहार राज्य स्तरीय मेजर जो है मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर 17 प्रतियोगिता को किस टीम ने जीत लिया है। तो ध्यान रखिए, हाल ही में बिहार में आयोजित राज्य स्तरीय मेजर ध्यानचंद हॉकी बालिका अंडर 17 प्रतियोगिता जो है ये पटना की बालिका टीम ने जीत लिया है। अगला सवाल देखते हैं क्या है, कहता है बिहार के किस जिले में स्थित विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाले मंत्री इसराइल मसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में शिकायत दर्ज की गई। अब इस तरह का क्वेश्चन बिल्कुल नहीं पूछेगा, फालतू क्वेश्चन है, लेकिन क्या करेगा, दे दिया है। तो ध्यान रखिए विष्णुपद मंदिर जो है ये गया में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, सेम रिपीट क्वेश्चन हो गया है, ये अध्यक्ष कौन बने हैं। तो ये हैं अवध बिहारी चौधरी। अगला सवाल देखिए क्या कहता है कि 76वें स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर गांधी मैदान में निकाली गई 9 झांकियों में किस विभाग की झांकी को पहला स्थान मिला है। तो ध्यान रखिए कृषि विभाग की झांकी को कुल 9 झांकियों में 76वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कृषि विभाग की जो झांकी थी उसको पहला स्थान मिला है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, कहता है कि बिहार के किस कलाकार की पेंटिंग को Limca book of world record में शामिल किया गया है? तो ध्यान रखिए, राजीव राज की पेंटिंग को Limca book of world record में शामिल किया गया है। आगे देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है अपना। कहता है कि देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के किस जिला में स्थापित किया जा रहा है? अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के पूर्णिया में स्थापित किया जा रहा है। कहाँ पर? पूर्णिया में। अगला सवाल, ग्रामीण विकास विभाग ने वर्ष 2022 की प्रथम तिमाही अप्रैल से जुलाई में मनरेगा के तहत जिलों में प्रदर्शन रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट में बिहार का कौन सा राज्य जो है जिला राज्य में पहले स्थान पर है? अच्छा क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। तो ध्यान रखना है आपको, बक्सर जो है ये पहले स्थान पर है, बक्सर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि बिहार के किस जिले में बच्चे के सपने साकार करने के लिए नटखट साइंस लैब खोली गई है? अच्छा क्वेश्चन है, स्टैटिक क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिए बच्चे के सपनों को साकार करने हेतु नटखट साइंस लैब जो है आपका भागलपुर में खोला गया है। कहाँ पर? भागलपुर में। अगला सवाल देखिए क्या कहता है कि बिहार के किस जिला में स्थित चनपटिया स्टार्टअप जोन ने जोन से मलेशिया, इंडोनेशिया, कतर और दुबई से कपड़ों का निर्यात किया जाएगा? तो ध्यान रखिए चनपटिया स्टार्टअप जोन से मलेशिया, इंडोनेशिया, कतर, दुबई से कपड़ों का निर्यात किया जाएगा। और ये चनपटिया जो है ये पूर्वी चंपारण में है। चनपटिया यहाँ से मनीष कश्यप एक बार चुनाव भी लड़ चुके हैं, मनीष कश्यप से आप वाकिफ हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, 312 नंबर कहता है कि राज्य के सभी भूमिहीन लोगों को कितने डेसिमल जमीन देने की घोषणा की गई है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना है आपको, सभी भूमिहीन लोग को जो है पाँच डेसिमल जो है ये भूमि भूमि जो है दिया जाएगा, पाँच डेसिमल। नेक्स्ट देखिए क्या है, कहता है हाल ही में बिहार के किस उत्पाद को जीआई टैग मिला है? तो मिथिला मखाना को जीआई टैग मिला है, आपको मालूम है। अगला सवाल देखिए क्या कहता है कि बिहार में सहजन की खेती पर प्रति एकड़ कितने रुपए का अनुदान देने का फैसला सरकार के द्वारा किया गया है? तो ध्यान रखिए सहजन की खेती पर प्रति एकड़ अगर जो अनुदान दिया जाएगा ये है पचास हज़ार का, सहजन की खेती पर। अगला सवाल देखिए क्या कहता है, किस अध्यादेश के अंतर्गत नगर निकाय चुनाव में आम जनता नगर निगम के मेयर और डिप्टी मेयर के साथ साथ विभिन्न नगर निकायों के प्रमुखों का चुनाव करेगी? बहुत ही अच्छा सवाल है, तो ध्यान रखिए बिहार नगरपालिका संशोधन अध्यादेश 2022 के तहत आम जनता जो है मेयर, डिप्टी मेयर और महत्वपूर्ण पदों में के चुनाव में भाग लेगी। अगला सवाल देखिए क्या कहता है, 316 नंबर क्या कहता है कि बिहार किस खिला बिहार के किस खिलाड़ी ने राष्ट्रीय ग्रेपलिंग कुश्ती में स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो ध्यान रखिएगा भूषण कुमार महतो जी ने राष्ट्रीय ग्रेपलिंग कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता है, भूषण कुमार महतो। अगला सवाल देखिए क्या है कि बिहार इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ध्यान रखिएगा बिहार इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं अरुण अग्रवाल। अरुण अग्रवाल बिहार इंडस्ट्री एसोसिएशन के अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या कहता है कि हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बाल विवाह तथा दहेज प्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से किस अभियान की शुरुआत की गई है? ध्यान रखिएगा अच्छा क्वेश्चन है, बाल विवाह और दहेज प्रथा को समाप्त करने हेतु बिहार सरकार के द्वारा समाज सुधार अभियान शुरू किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, हाल ही में राज्य सरकार ने डिजिटल भूमि अभिलेख की डोर स्टेप डिलीवरी करने की शुरू जो है घोषणा की है किस राज्य ने? तो ध्यान रखिएगा अच्छा क्वेश्चन है, बिहार सरकार ने डिजिटल भूमि अभिलेख की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि भारत में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी बिहार के किस स्थान को दिया गया है? तो ध्यान रखिए भारत में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी नालंदा में जो है ये किया जाएगा। अगला सवाल देखिए क्या है कि हाल ही में पर्यटन विभाग बिहार सरकार के द्वारा शेर शाह सूरी महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो ध्यान रखिए पर्यटन विभाग के द्वारा शेर शाह सूरी महोत्सव का जो आयोजन हुआ है ये रोहतास में हुआ है, रोहतास में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि बिहार के किस स्थान पर आईटी सिटी विकसित किया जाएगा? तो आपको ध्यान में रखना है बिहार में राजगीर में जो है आईटी सिटी विकसित किया जाएगा। आईटी सिटी कहाँ बनेगा? राजगीर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, वर्ल्ड रोबोटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के कितने छात्र जो हैं चयनित हुए हैं? तो ध्यान रखिए वर्ल्ड रोबोटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के छः छात्र जो हैं इनका चयन हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन Asia Pacific deaf badminton championship के छठे संस्करण में किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, हाल ही में ऋतिक आनंद का जो चयन हुआ है Asia Pacific deaf badminton championship के छठे संस्करण में हुआ है, ऋतिक आनंद का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कहता है हाल ही में राज्य सरकार ने 2500 साल पुरानी साइक्लोपियन वॉल के लिए यूनेस्को के हेरिटेज स्थल की मांग के लिए प्रस्ताव भेजा है। ये बिहार में किस स्थान पर है? अच्छा सवाल है, ध्यान रखिएगा। तो ये है राजगीर में। पच्चीस साल सौ साल पुराना है ये साइक्लोपियन वॉल और यूनेस्को की हेरिटेज स्थल की मांग के लिए जो है बिहार सरकार ने प्रस्ताव भेजा है, ये जो है राजगीर में। तो ये हो गया आज का अपना 25 क्वेश्चन। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।